एक क्वेश्चन जो है वो बार बार आप लोग पूछती हैं कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। खासकर ये वीडियो मैंने उन्हीं सब्सक्राइबर के लिए बनाया है जिनकी प्रेगनेंसी का सेवन, एट और 9 मंथ चल रहा है। जब हम बहुत नज़दीक होते हैं डिलीवरी से तो कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स मैं आपके फिंगर पे बताऊंगी, अगर वो काम आपने किए जो गांव की महिलाएं आज भी उस काम को करती हैं, जिस कारण से सबसे ज़्यादा नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस होती है वो विलेज के अंदर हमने अब तक देखी है। मैंने भी गांव की महिलाओं के ही नुस्खे को आजमाया जिस कारण मेरी नॉर्मल डिलीवरी हुई। खासकर हमें बच्चेदानी खोलने के लिए कौन-कौन से ऐसे कदम उठाने चाहिए जिसके कारण बहुत आसानी से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व भी होगी, समय पे laborpain भी आएगा। ये वीडियो मैंने उनके लिए भी बनाया है जो एक लंबे समय से laborpain का इंतज़ार कर रही हैं, क्योंकि महिलाओं, महिलाएं जो होती हैं वो 36 वीक के बाद वेट करने लगती हैं। सो गाइज, पूरी डिटेल जानकारी और कुछ सीक्रेट जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। हे गाइज, मैं हूं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी साथ साथ में आप लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे बात करते हैं इस चीज़ की कि प्रेगनेंसी के अंदर हमारी कैसी एक्टिविटी होनी चाहिए। फर्स्ट पॉइंट के अंदर आप कंसीडर कीजिए कि आपको सुबह में भी आधा घंटा, शाम को भी आधा घंटा आपको टहलना है, वॉक करना है। ये पूरी तरीके से माइंड मेकअप कर लीजिए। अब यहाँ गाइस सेकंड पॉइंट के ऊपर बात करें तो ऐसा होता है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको खानी चाहिए जिससे नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस होती है वो 100% हो जाती है। तो ऐसा डॉक्टर्स बताते हैं कि गर्म तासीर की चीज़ों को खाइए, यानी कि गर्म रोटियां, गर्म दाल, ये सब भी खा सकती हैं। गर्म तासीर के अंदर मेन आता है खजूर, डेट्स आते हैं, उसे अपने डाइट के अंदर शामिल कीजिए। आप दही को स्किप कीजिए, सातवें आठवें नौवें महीने में दही में थोड़ा सा ठंडापन होती है, तो आप दूध लीजिए और दूध के अंदर डेली आपको आधा चम्मच नहीं तो एक चम्मच घी डाल कर लेना है। घी खाने से सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर ऐसी परंपरा मानी जाती है कि नॉर्मल डिलीवरी की चांसेस होती है वो बढ़ जाती है, और ऐसा होता भी है। बट मेडिकल साइंस वो अलग बात है, इस बात में कभी भी भरोसा नहीं करता है कि घी खाने से नॉर्मल डिलीवरी होती है, बट हम लोगों ने खाई है और हमारी हुई भी है। ये जस्ट हम लोगों का एक्सपीरियंस है, क्योंकि घी खाने से क्या होता है कि आपके निचले हिस्से में मसल्स में लचीलापन आता है, चिकनाहट आती है, जिससे धीरे-धीरे बच्चेदानी का मुंह खुलना स्टार्ट हो जाता है। कोशिश कीजिए कि लास्ट जब टाइम आपका चल रहा है उस दौरान हल्का गुनगुना पानी पीजिए। गर्मी का दिन है फिर भी आप हल्का गुनगुना पानी पीजिए। अब ये आप कहिएगा कि गर्मी में तो लोग फ्रिज का पानी पीते हैं, हम लोग गुनगुना कैसे पिए।
तो देखिए गाइज, पानी आप एक दिन में तो कम से कम दस गिलास पीती हैं, दस गिलास में से दो या तीन गिलास कम से कम गुनगुना पानी पीजिए, बाकी पानी अपने हिसाब से पीजिए। लेकिन फ्रिज की कोई भी ठंडी चीज़ जो होती है इस टाइम में नहीं खाई जाती है। हालांकि प्रेगनेंसी के किसी भी मंथ में ज़्यादा ठंडी चीज़ें, ज़्यादा गर्म चीज़ें नहीं खाई जाती है, वो आपके बच्चे के लिए ठीक नहीं होता है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान देनी चाहिए। अब आगे अगेन और नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड पॉइंट के ऊपर। इस वीडियो के अंदर ये चीज़ें बताई जाएगी कि आप अपने हिसाब से मेंटली पूरा स्ट्रांग रहिए। अगर आप एक बार मेंटली स्ट्रांग हो गई ना तो बिल्कुल डरने की एकदम ज़रूरत ही नहीं है। जब मेरी अब तक तो एक ही प्रेगनेंसी हुई है, जब जैसे ही मेरी प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई थी किसी किसी ने laborpain के बारे में स्टार्ट बताना स्टार्ट किया, नॉर्मल डिलीवरी, सिजेरियन डिलीवरी। अब जिन लोगों ने मुझे कुछ कुछ बताया, अब उन्होंने मुझे नॉलेज के लिए बताया या फिर कह सकते हैं कि मुझे डराने के लिए बताया, जो भी हो, मैंने एक ही जवाब दिया, अगर मेरी प्रेगनेंसी स्टार्ट हो गई है तो मुझे डर नहीं है, चाहे नॉर्मल डिलीवरी हो चाहे सिजेरियन डिलीवरी हो। इसी दो डिलीवरी के कारण ही, ये होने के बाद ही मैं अपने बच्चे से मिलूंगी ना, तो मुझे सब मंजूर है, चाहे जो हो। तो एकदम मत डरिए, डरने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि पता ही है या तो सिजेरियन होगी या तो नॉर्मल होगी, तो फिर किस बात को सोच के इतना डाउट में हो। एकदम बेझिझक रहिए, मज़े में रहिए और खाइए पीजिए, मस्ती में रहिए, जो होगा वो देखा जाएगा। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.